नमस्कार किसान साथियों, आज अपने साथ हैं सुनील बैनिवाड भाई साब, ये बेसिकली चूली गाउं से हैं, और सुनील बैनिवाड जी पिछले दो साल से लगातार मतलब अपने साथ जुड़े हैं, पिछले साल भी सुनील जी आपने लगबग 17-18 ट्रली गोबर की खा करी हैं, तो शुरुवातम जिस टाइम पापा ना मतलब नर्मा की बिजाई करी तो एवरेज कितनी ट्रोली गोधन तत्यार वेडी खाद आपाने डली थी, ये सारी शुड़ा ट्राली सारी त्यार के रेडी आठे नो किलाम पड़ी, एडे ट्राली को लगबग अवरेज मत मतलब आपा ने सप्रे करया था, तो वो आई-पीम तकनिक का हिसाबता करया था, एक तो जाइकोनिम लगबग और एमामेक्टिन ये दो ए चीज इसके माल हो इथी, तो लगबग 100 ग्रम तो किला का एमामेक्टिन था और अद्धा लीटर किला का जाइकोनिम था उसके बाद में फेर किसान भाइयों हमने एक सप्रे बीच में कड़वाया खुराक का और खुराक का अंदर आपा नहीं मतलब के के यूज करेया फिर सुनिल जी सप्रे मैं एन्पीके हो गया मेगनीशियम जिंक ठीक है और जाइट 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 अन्पीके तेरा जिरो पंताइट एक क मेगनीशियम सलफेट एक किलो और चिले टीट जिंक बारा परसेंट टाड़ा सो ग्राम और एक किलो जाइट उनिक उसका बाद में फेर इब तीसरा सप्रे वया है तो तीसरा सप्रे का अंदर एक तो वाइट फ्लाई को लेके किसान भाईयों लेन्नो लेन्नो कर दी चार्स लग बग सो दिन क्रोश कर चुके हैं और सो दिन क्रोश करने के बाद में अगर नर्मय के खेत में अगर सिंथेटिक पाइरे थिरोईड दवाई चली जावा है उन खेत्या में खास करके जिन में वाइट फ्लाई कम है अर्या मच्छर कम है और लगातार जहां पर बारिसवा अगर तीसरी साल में अगर तीसरी साल में वी किसान भाई यो अगर देखोगे यह वराइटी है मतलब टाटा दिगज इनके 846 के भी खेत है टैलेंट के भी है टाटा का दिगज भी है रासी के भी कई इन पर खेत है तो यह जो वीडियो सूट हम लोग करने लग रहे है यह नर्मे पर नर्मे वाला खेत है तो लगबग अगर आप हर पुद्ध पर एवरेज देखोगे तो मोटा मोटा मतलब हमने गिन्या है कि 25 टिं अब इस खेत के अंदर हम लोग करवाएंगे इस खेत के अंदर हम लोग करवाएंगे एक तो क्योंकि पिछले दो या तीन दिन पूरा सीजन निकल गया फ्लावरिंग थोड़ी कम है तो फ्लावरिंग के लिए इसमें सुमिटोमो का टाबोली 50 ml परती एकड के इसाब से और पोद्धा जो है वो स्ट्रेस में नाये किसे भी परकार से तो स्ट्रेस को ओवरकम कर करने के लिए इसमें एक किलो एक एकड का जाइटोनिक सुरक्ष्या सप्रे करवाएंगे टाबोली के साथ मिक्स करवा के और सुनील भाई सावे नहीं गाउं चूली के अंदर बहुत जादा अपने किसान भाई हैं जो पिछले कई कि दो सालों से कई साल तो नहीं दो सालों से बहुत बढ़िया मन से जुड़े हैं और बढ़िया त्रिक्के से खेती करने लग रहे हैं गुलभी सुन्डी का एटियल के लिए अमने 20 टिंडे इनके खेत मता बिलकुल रंडम तोड़े और 20 टिंडे तोडने के बाद जब उन तो अगर आपा ICAR यानि Indian Council of Agricultural Research Institute New Delhi के डाटा की अगर बात करें तो एक खेत में 20 टिंडों में से अगर दो टिंडे गुलभी सुन्डी से प्रभावित अगर दिखते हैं तो वो ETL के बीच की स्टेज है मतलब ETL जो है वो आ गया है और नर्मा है योई फिलल जो सुन्डी प भी जाके अगर खेत की ये पोजिशन है तो मेरा आइडिया है नर्मप नर्मा टाटा दिगज पूरा IPM और पूरा यह नमत है जादा तो नहीं कहता लेकिन सायद ये जो खेत है मैं लास्ट में भी आपने एवरेज बता दिऊंगा मेरा आइडिया है लग बग 22 मन तर लेके 24-25 मन के नस्दिक का नक का यह खेत प्यादेगा बक्की जो रहोगा वो देखा है फिर सुनेल भाई साब अपना फोन नमबर और बताओ और कोई भी किसा नगर कोल करे ना तो बिल्कुल सचाई बताई हो आप टोटा है तो टोटा है और जे नफा है तो नफा फोन नमबर ब टीक है इनके बड़े बाई साब है वो भी किसानों के लिए बहुत ज्यादा एफर्ट करने लग रहे हैं इनके जो बड़े बाई साब है वो पगडी संबाल जट्टा के जिला अध्यक्स हैं सतीस जी बैणिवाल और दुनों बाई बड़े चाओ से स्टेंडर की खेती करते हैं तो हमारे साथ इतने लंबे समय तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय बारत जय किसान